दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि भारत जो A M C A mark two एयरक्राफ्टों के लिए इंजनों को ज्वाइंट वेंचर के अंतर्गत बनाना चाहता है, असल में उन इंजनों के को डेवलपमेंट के लिए एक तरफ़ जहाँ पे फ्रांस के द्वारा ऑफ़र रखा गया है तो वहीं पे ब्रिटेन और अमेरिका के तरफ़ से भी अपने अपने एयरक्राफ्टों के इंजनों का ऑफ़र रखा गया है। पर रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि फ़िलहाल इन इंजनों के को डेवलपमेंट के डील में फ्रांस के दावेदारी काफ़ी स्ट्रांग है, लेकिन इसके बावजूद भी ब्रिटेन के तरफ़ से अपने प्रयास को कम नहीं किया जा रहा है। और दोस्तों, अब रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि ब्रिटेन के रोल्स रॉयस कंपनी के तरफ़ से भारत के सामने जेट इंजनों के अलावा इंडियन नेवी के एयरक्राफ्ट कैरियर में इस्तेमाल होने वाले इंजनों का भी ऑफ़र रखा गया है। मतलब रोल्स रॉयस कंपनी चाहता है कि एटलीस्ट Jet Engine नहीं तो कम से कम एयरक्राफ्ट कैरियर के इंजनों को भारत ब्रिटेन से खरीद ले। मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक दावा किया जा रहा है कि रोल्स रॉयस कंपनी की तरफ़ से भारत के नेक्स्ट जनरेशन एयरक्राफ्ट कैरियर के लिए मेरीन गैस टर्बाइन इंजन के रूप में एम टी थर्टी इंजनों का प्रस्ताव के साथ साथ अब इसे लेकर एक स्ट्रॉन्ग पीच किया गया है ताकि भारत किसी और इंजन को ना खरीद के रोल्स रॉयस कंपनी से ये एम टी थर्टी इंजनों को ही खरीदे। अब दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूँ कि भारत अपना पहला इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर मतलब आई ए सी वन जिसे कि I N S Vikrant भी कहा जाता है, उसमें अमेरिकी कंपनी जनरल इलेक्ट्रिक के तरफ़ से निर्माण किया हुआ L M two five double zero इंजनों का उपयोग किया है। आई ए सी वन असल में एक फोर्टी फोर थाउज़ेंड टन वज़न का मीडियम साइज़ के एयरक्राफ्ट कैरियर है, जबकि अब भारत की तरफ़ से अपने दूसरे एयरक्राफ्ट कैरियर मतलब आई ए सी टू को भी बनाने को लेकर संकल्प कर लिया गया है। और कुछ मीडिया रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि भारत इस एयरक्राफ्ट कैरियर में शायद L M two five double zero इंजनों का उपयोग ना करे, बल्कि इसके जगह में एम टी थर्टी इंजनों का उपयोग करने का संभावना काफ़ी अधिक है। हालाँकि पहले के रिपोर्टों में दावा किया जा रहा था कि आई एस सी टू मतलब इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर टू एक पैंसठ हज़ार टन के भारी भरकम एयरक्राफ्ट कैरियर होगा और इसके लिए एम टी थर्टी इंजन ही परफेक्ट होगा। तो वहीं पे अब आई एस सी टू को इतने भारी भरकम एयरक्राफ्ट कैरियर के रूप में नहीं बनाया जाएगा, बल्कि ये I N S Vikrant के ही एक सिस्टर Ship होगा मतलब इसका वज़न भी I N S Vikrant के ही बराबर हो सकता है और डिज़ाइन तो I N S Vikrant के ही जैसे होगा। हालाँकि वज़न को लेकर अभी तक कोई कंफर्मेशन नहीं आया है और कुछ मीडिया रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि I N S Vikrant के ही जैसे डिज़ाइन होने के बावजूद भी इसका वज़न 5000 से लेकर 10000 टन तक अधिक हो सकता है। और दोस्तों, अगर इसका वज़न अधिक होता है तो संभावनाएँ सबसे अधिक है कि इसमें एम टी थर्टी जैसे इंजनों का ही उपयोग किया जाए। हालाँकि वज़न अगर I N S Vikrant के जैसे सिमिलर होता है तो अमेरिकी कंपनी जनरल इलेक्ट्रिक भी अपने प्रयास को नहीं छोड़ेगा और ये प्रयास करेगा कि जिस तरीके से I N S Vikrant में L M two five double zero इंजनों का उपयोग किया गया है, उसी तर्ज पे इस एयरक्राफ्ट कैरियर में भी L M two five double zero इंजनों का ही उपयोग किया जाए। पर वहीं पे अब रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि ब्रिटेन के तरफ़ से लगातार भारत के सामने अपने एम टी थर्टी इंजनों को लेकर प्रस्ताव रखा जा रहा है और ब्रिटेन ये चाहता है कि I S C to का वज़न चाहे जितना भी हो, भारत इसमें एम टी थर्टी इंजनों का उपयोग करे, क्योंकि इसके बाद जो और भारी भरकम एयरक्राफ्ट कैरियरों को इंडिया के तरफ़ से निर्माण किया जाना है, जैसे कि I S C three, उसमें एम टी थर्टी इंजनों का उपयोग होगा और पहले से अगर I S C to में इन इंजनों का उपयोग किया जाता है तो ये एक तरफ़ जहाँ पे भारत के लिए आसानी पैदा करेगा तो वहीं पे ब्रिटेन के लिए भी ये डील और बड़ा हो जाएगा। और दोस्तों, जब से डिफेंस मिनिस्टर श्री राजनाथ सिंह के तरफ़ से एक बयान में यह बताया गया है कि भारत कम से कम चार और एयरक्राफ्ट कैरियरों को निर्माण करेगा, तब से ही एम टी थर्टी इंजनों को लेकर ब्रिटेन के द्वारा किए जाने वाले प्रस्ताव में और बढ़ोतरी आया है। इवन ब्रिटेन तो एम टी थर्टी इंजनों को भारत के हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के साथ मिलकर कोलाबरेशन के अंतर्गत भारत में लोकली प्रोड्यूस करने के लिए भी तैयार है और इवन इस कोलाबरेशन में ट्रांसफ़र ऑफ़ टेक्नोलॉजी का भी एग्रीमेंट के लिए ब्रिटेन तैयार हो चुका है। मतलब दोस्तों, अगर एम टी थर्टी इंजनों को भारत खरीदता है तो नो डाउट इससे भारत को इन इंजनों के रिलेटेड ट्रांसफ़र ऑफ़ टेक्नोलॉजी में मिलेगा। हालाँकि वहीं पे एएमसीए एयरक्राफ्टों के इंजन के लिए भी भारत की तरफ़ से इसी तरीके का शर्त रखा गया है, जिसमें केवल इंजनों को को डेवलप्ड ही नहीं करना है, बल्कि ट्रांसफ़र ऑफ़ टेक्नोलॉजी के साथ साथ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट को भी कंपनी के द्वारा शेयर करना पड़ेगा। पर ब्रिटेन जिस तरीके से भारत के सामने ऑफ़र रख रहा है, इससे तो एक बात साफ़ हो गया है कि Jet Engine के डील से पहले ब्रिटेन भारत से एयरक्राफ्ट कैरियर के इंजन के डील को हासिल करना चाहता है। अब दोस्तों एम टी थर्टी इंजनों के प्रस्ताव के साथ साथ ब्रिटेन के द्वारा और भी कई तरीके के बातों को भारत के सामने रखा गया है और ये भी कहा जा रहा है कि L M two five double zero के जगह में अगर भारत के द्वारा एम टी थर्टी इंजनों को उपयोग किया जाता है तो ये स्टैंडर्डाइजेशन के साथ साथ परफॉर्मेंस को भी इंक्रीज करेगा और डोमेस्टिक प्रोडक्शन के वजह से मेक इन इंडिया इनिशिएटिव को भी बढ़ावा मिलेगा। और इवन ब्रिटेन के तरफ़ से यह भी दावा किया जा रहा है कि भारत अगर आने वाले समय में अपने सभी एयरक्राफ्ट कैरियरों में इन इंजनों का उपयोग करता है तो एक ही तरीके के इंजन के वजह से ओवरऑल जो लाइफ साइकिल कॉस्ट है उसे भी कम किया जा सकेगा। हालाँकि दोस्तों, अब तक I S C to को लेकर कोई ऑर्डर प्लेस नहीं किया गया है, जिस वजह से ये नहीं कहा जा सकता है कि भारत एम टी थर्टी इंजनों के तहत ही आगे बढ़ेगा, क्योंकि ऑलरेडी भारत की तरफ़ से L M two five double zero इंजनों का जहाँ पे उपयोग किया गया है तो वहीं पे इसे L M two five double zero इंजनों के दावेदारी भी एक तरीके से स्ट्रॉन्ग है। जबकि दूसरी तरफ़ आप लोगों को ये भी बता दूँ कि भारत अपने नेक्स्ट जनरेशन के एयरक्राफ्ट कैरियरों के लिए एक हाइब्रिड प्रोपल्शन सिस्टम चाहता है और ब्रिटेन की तरफ़ से ऑलरेडी अपने H M S Queen Elizabeth class aircraft carrier में एम टी थर्टी इंजनों के साथ साथ इंटीग्रेटेड इलेक्ट्रिक प्रोपल्शन सिस्टमों का उपयोग किया गया है। जबकि दोस्तों, ब्रिटेन का संभावना केवल मात्र नेक्स्ट जनरेशन के एयरक्राफ्ट कैरियर को लेकर ही नहीं, बल्कि भारत आने वाले समय में भारी भरकम डिस्ट्रॉयर मतलब प्रोजेक्ट 18 के ऊपर भी काम करना चाहता है और हेलीकॉप्टर कैरियर का भी एक बहुत बड़ा प्रोग्राम आगे बढ़ रहा है। ऐसे में ब्रिटेन ये भी चाहेगा कि कैसे भी करके इंडियन नेवी के इस मेगा टेंडरों को हासिल किया जा सके और अगर ब्रिटेन को ये टेंडर मिल जाता है तो नो डाउट आने वाले समय में कम से कम चार एयरक्राफ्ट कैरियर और छह से आठ डिस्ट्रॉयर के साथ साथ चार हेलीकॉप्टर कैरियर में ब्रिटेन के इंजनों का उपयोग हो सकेगा। अब दोस्तों, एक तरफ़ जहाँ पे ब्रिटेन लगातार भारत के सामने जेट इंजनों को लेकर ऑफ़र कर रहा है तो वहीं पे दूसरी तरफ़ इंडियन एयरफोर्स के लिए रशिया से खरीदे जाने वाले बारह सुखोई थर्टी एम के एयरक्राफ्टों के डील के ऊपर अब जो कॉस्ट फैक्टर है वो भारी पड़ रहा है। रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि भारत जो रशिया से एडिशनल बारह सुखोई थर्टी एम के एयरक्राफ्ट को खरीद रहा है, इसके कॉस्ट के साथ साथ इसमें इस्तेमाल होने वाले रशियन कंपोनेंट आने वाले समय में भारत के लिए एक बहुत बड़ा कॉज ऑफ़ कंसर्न बन सकता है।
अब दोस्तों, आप लोगों को पता ही होगा कि कुछ ही समय पहले हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड को इंडियन एयरफोर्स के तरफ़ से करीब करीब 12 सुखोई थर्टी एम के एयरक्राफ्टों को लेकर ऑर्डर दिया गया था और इन एयरक्राफ्टों के जो मैन्युफैक्चरिंग है वो संपूर्ण रूप से हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड में ही होगा। और ये डील असल में रशिया के सपोर्ट में आगे बढ़ाया जा रहा है क्योंकि इन एयरक्राफ्टों को निर्माण करने के लिए जो किट है वो रशिया के तरफ़ से ही सप्लाई किया जाएगा। पर दोस्तों, अब ये जो डील है ये एक तरीके से सेल्फ रिलायंस के मामले में मतलब आत्मनिर्भरता के मामले में एक कारण बनते जा रहा है। Sukhoi thirty M K aircraft basically Russia के यूनाइटेड एयरक्राफ्ट कॉर्पोरेशन के तरफ़ से निर्माण किया गया है और इन एयरक्राफ्टों को भारत में लाइसेंसली प्रोड्यूस किया जाता था। एक इंडियन एयरफोर्स के वरिष्ठ अधिकारी के तरफ़ से यह भी दावा किया गया है कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड में इन एयरक्राफ्टों को निर्माण करने के बाद एक एक एयरक्राफ्ट का कीमत करीबन 70.3 मिलियन डॉलर है, जबकि अगर इसी एयरक्राफ्ट को रशिया में तैयार किया जाता है तो इसका कीमत करीबन 42.15 मिलियन डॉलर होगा। और ये एक तरीके से एयरक्राफ्टों के कीमत हाई होने का भी ज़िक्र कर रहा है। और दोस्तों, अगर कीमत में इतना अधिक अंतर है तो भारत में एयरक्राफ्टों को मैन्युफैक्चर करने पर यह एक तरीके से भारत के लिए नुकसानदायक ही होगा। हालाँकि दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों के कीमत में इतना बढ़ोतरी होने के पीछे जो सबसे बड़ा रीजन है वो है इन एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले इंडिजीनियस कंटेंट। और इवन रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि इंडियन एयरफोर्स के इन सुखोई थर्टी एम के एयरक्राफ्टों में करीब करीब 51 परसेंट तक इंडिजीनियस कंटेंट का उपयोग किया जा रहा है और बाकी के 49 परसेंट कंटेंट जो है वो रशिया से इंपोर्ट किया जा रहा है। हालाँकि दोस्तों, स्वदेशी तरीके से इन एयरक्राफ्टों के काफ़ी बड़े बड़े कंपोनेंटों को तैयार करने के बावजूद भी कुछ बेसिक कंपोनेंट जैसे कि रॉ मटेरियल जिसमें कि टाइटेनियम से शुरू करके एल्यूमिनियम और इवन स्टील के कंपोनेंट से शुरू करके नट्स और बोल्ट्स भी शामिल है, उसके लिए भारत को रशिया के ऊपर डिपेंड होना पड़ रहा है। और ये जो डिपेंडेंसी है, ये केवल मात्र एयरक्राफ्टों के ओवरहॉलिंग में ही असर नहीं डाल रहा है, बल्कि एयरक्राफ्टों के सर्विस के ऊपर भी असर डाल रहा है। और दोस्तों, Sukhoi thirty M K aircraft Indian air force के एक प्रमुख एयरक्राफ्ट है और इंडियन एयरफोर्स में सबसे अधिक मात्रा में भी इन्हीं एयरक्राफ्टों का उपयोग किया जा रहा है और इस वजह से भी भारत एक तरीके से इन एयरक्राफ्टों को लूज करने का रिस्क नहीं ले सकता और ना ही एयरक्राफ्टों के सर्विस में किसी भी तरीके का डिले सहन कर सकता है। फ़िलहाल इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में 260 से भी अधिक सुखोई थर्टी एम के एयरक्राफ्ट है और पिछले कुछ सालों के अंदर जो एयरक्राफ्ट हादसे का शिकार हुआ था, उन्हीं एयरक्राफ्टों का जगह भरने के लिए बारह एयरक्राफ्टों को खरीदा जा रहा है। और संभावित इन एयरक्राफ्टों के ऊपर से रशिया के डिपेंडेंसी को कम करने के लिए ही भारत की तरफ़ से कॉस्ट फैक्टर के ऊपर ध्यान नहीं दिया जा रहा है, जबकि आप लोगों की जानकारी के लिए ये भी बता दूँ कि सर्विस के इशू को दूर करने के लिए ही सुपर सुखोई प्रोजेक्ट को भारत के द्वारा इंडिजनाइजेशन के साथ मतलब इंडियन कंपोनेंटों के साथ आगे बढ़ाया जा रहा है। और कुछ रिपोर्टों के मुताबिक सुपर सुखोई प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने के बाद ये जो Russian origin Sukhoi thirty M K aircraft है, इसमें कम से कम 80 तक इंडिजीनियस कंटेंट होगा और तब केवल मात्र 20 परसेंट इन एयरक्राफ्टों के मेंटेनेंस के लिए भारत को रशिया के ऊपर डिपेंडेंट होना पड़ेगा, जिससे कि एयरक्राफ्टों के सर्विसेबिलिटी आसान होने के साथ साथ एयरक्राफ्टों के अवेलेबिलिटी भी इंक्रीज होगा। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि इंडोजनाइजेशन के वजह से अगर सुखोई थर्टी एम के एयरक्राफ्टों के प्राइस बढ़ता है तो क्या ये भारत को सहन कर लेना चाहिए या फिर रशिया से ही डायरेक्टली इन एयरक्राफ्टों को खरीदना चाहिए? कमेंट करके अपनी राय अवश्य दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यही पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।